नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज हम आपको बताएंगे फेबर के OTG की अन्बॉक्सिंग करके और उसके यूजेज के बारे में सबसे पहले अन्बॉक्सिंग करके दिखाते हैं ये किसका स्मार्ट सा काटन है खोलने के लिए सबसे पहले उपर से टे करना हो ये निकाल कर सको सीधा किया थर्मो कोल और पॉलेथिन हटा देंगे ये देखिए इसमें मिलेगा टैंपर्ड ग्लास टैंपर्ड ग्लास के साथ इसके अंदर में कूल टच हैंडल है जो कि एक बहुत ही खुबसूरत SS फिनिश के साथ बना हुआ है बहुत स्मूथ फ इसके अंदर में जो और अक्सेसरी हैं और यो वायर रैक के बाद या टाउंग जो की ट्रेस को पकड़ने के काम में आता है इससे TRAE donner EEG बहार निकाल सकते हैं यह सके अंदर में रोटेश्य की अक्सेस्री त्सीहनम अद्सके बारे में आपको जानकारी देंगे ये वाटेस सबसे पहले आप जब इस खुबसूरत model को देखेंगे तो इसके अंदर में देखी अप़र heating element और lower heating element दोनों हैं उसके बाद इसके अंदर में चार knobs दिये हुआ हैं यह multi function oven है इसके अंदर सबसे उपर function का knob दिया है function knob में सबसे पहले off उसके बाद rotatory, convection और rotatory और convection का combination है दूसरा knob इसके अंदर में temperature के लिए है ये 100 degree से 250 degree तक set किया जा सकता है third knob selector है इसके अंदर में off, upper heating, lower heating upper and lower heating का option दिया हुआ है fourth knob इसके अंदर में timing set करने के लिए है इसमें maximum 60 minute के लिए set किया जा सकता है rotatory function के लिए आपको अपने recipe को इस rod पर place करके पहले right side में लगाना है और फिर left side से लगाना होता है उसके functions select करने के बाद temperature select करेंगे इसके लिए upper and lower heating दोनों functions को चालू करना है अब हम आपको conviction bake के बारे में बताएंगे के क्या puff बनाने के लिए इसको use कर सकते हैं सबसे पहले इसको reheat करेंगे reheat करने के बाद इसके अंदर में center position पर wire rack में के को रख देंगे उसके बाद selector के थुरू इसके अंदर 180 degree temperature को select करेंगे आपकी recipe जैसे ही तयार हो जाएगी इसकी अंदर की जो light है वो off हो जाएगी जिससे हमें पता लग जाएगा कि हमारा cake बन गया है या यह puff बन गया है इसको किसी भी recipe को निकालने के लिए हमको gloves का प्रयोग करना है क्योंकि tray का temperature बहुत होता है पिजा बनाने के लिए हमें same procedure काम में लेना है सेम 180 degree temperature पे इसे bake करेंगे इसके अलावा convection broil इसके अंदर में एक function होता है जिसके अंदर में हम vegetables को bake कर सकते हैं इसको हम नीचे convection tray बेकिंग tray पे place करेंगे या आपकी देखिए क्या tasty और खुबसर सी शानदार recipes तयार हो गई है फेबर OTG में आपकी family और आपकी food habit के साब से बहुत सारे sizes available हैं इसमें आप 24 लीटर ले सकते हैं 45 लीटर ले सकते हैं 60 लीटर अगर बहुत ज़्यादा capacity का अगर आपको चाहिए तो और बहुत ही छोटा यूज है तो 9 लीटर में आपको चाहिए तो झाल से बहुत हुआ है झाल सकते हैं